नमस्कार मैं हूँ आपकी खास दोस्ट डॉक्टर सपना और फिर एक बार स्वागत करती हूँ आप सभी का कैसा रहेगा आपका आज में जिसमें मैं आपको बताऊंगी आज का आपका दैनिक राशिफल साथ साथ जिनका है आज जनम दिन या है शादी की सालगेरा आपके लिए होंगी मेरी तरफ से खास टिप्स तो आई ये शुरुवात कर लेते हैं आज के पंचांग के साथ बिनांग 25 जुलाई 2012 विक्रम समवत 2079 आज है दिन बुद्वार सावन का महीना शुक्ल पक्ष सब्तमीति थी हस्त नक्षत्र चंद्रमा तुला राशी में संचार करेंगे तो जानते हैं मेश राशी के बारे में आज अचानक कुछ समस्याएं सामने आ सकती हैं आज के दिन हडबडा हट में काम कर आप ना करें सफलता का सूत्र यही है कि बाहर निकलते समय गण पती के मंत्र का आज के दिन आप करें ध्यान पर क्या आप ना करें बिनह वजह दूसरों के मामलों में हस्तेक शेप आपको नहीं करना चाहिए शुबरंग रहेगा पीला रंग और शुबंग होगा आपके लिए नौ जान लेते हैं व्रश राशी के बारे में ओफिस में अपना वहवार आपको सयमित रखना चाहिए आज किसी पुराने साथी से आपकी भेट हो सकती है सफलता का सूत्र यही है कि मखाने की खीर आज के दिन आपको अवश्य खानी चाहिए पर क्या आप ना करें आज हरे रंग के कपड़े आप ना पहने शुबरंग रहेगा लाल और शुबंग होगा आज के दिन पाँच जानते हैं मिथुन राशी के बारे में आज आपको नौकरी के ओफर्ज मिल सकते हैं लंबे समय से रुका हुआ काम आज के दिन आपका जरूर पूरा होगा सफलता का सूत्र आज के दिन यही है कि गले में लाल रंग का धागा पहने पर क्या आप ना करें आज के दिन आपको घर के नल खुले नहीं छोड़ने चाहिए शुबरंग रहेगा गुलाबी और शुबंख होगा आज के दिन तीन 25 जुलाई यानि के आज का दिन जिनका है जनम दिन हमारी तरफ से बहुत सारी शुबकाम नाए आपके लिए भोले शंकर पर चंदन चढ़ाना और अपने माथे पर सफेद चंदन का तिलक लगाना आज के दिन आपके लिए रहेगा सबसे अच्छा करक राशी के बारे में आज कारे छेत्र में प्रभावशाली लोगों से मुलाकात होगी स्वास्त के प्रती आज के दिन आपको सतर्क रहना चाहिए सफल्दा का सूत्र यही है कि आज गणेश जी करनी चाहिए आपको उपासना पर क्या आप ना करें आज के दिन फैसले लेने में दुविधा आप ना रखें इसोट समझ के लिजेगा जीरवन के एहम फैसले शुबरंग रहेगा आज के दिन आसमानी और शुबध के दिन चार जानते हैं सिंगराशी के बारे में जीवन साथ़ी के साथ आज के दिन मनमुटाव हो सकता है किसी भी बात को आज के दिन बिना वजे आपको तूल नहीं देनी है सफलता का सूतर यही है कि घर के में गेट के दाई तरफ आज के दिन आपको पानी रखना चाहिए पर क्या आप ना करें? आज कहीं गूमने का कारिक्रम आप ना बनाएं शुबरंग रहेगा भूरा और शुबंख होगा आज के दिन छे जान लेते हैं कन्या राशी के बारे में आज अपने खान पान पर आपको विशेश ध्यान जरूर देना चाहिए आज सिर में दर्द रह सकता है सफलता का सूत राज के दिन यही है कि बात्रूम के बाएं कोने में एक कटोरी में आपको नमक रखना चाहिए ऐसा करने से नेगिटिव एनरजी आपकी दूर होंगी पर क्या आप ना करें? आज मिठाई से आपको परहेज रखना चाहिए शुबरंग होगा हलका हरा और शुबंख होगा आज के दिन आठ 25 जुलाई यानि कि आज के दिन जिनकी है शादी की सालगिरह हमारी तरफ से धेरो शुब कामनाए आपके लिए विवाहित जोडे को आज के दिन शिव मंदिर में दर्शन अवर्शे करने चाहिए तुला राशी के बारे में सहयोगियों से आज के दिन आपकी अनबन हो सकती है आज वहपार में लाब जरूर होगा लेकिन सफलता का सूत्र आज के दिन यही है कि माथे पर लगाईए रोली का अतिलक साथ साथ क्या आप ना करें आज किसी से उची आवाज में आपको बात नहीं करनी है फिजूल के जगडों में आज के दिन आपको नहीं फसना है शुबरंग रहेगा नारंगी और शुबंख होगा आज के दिन साथ जान लेते हैं व्रश्चिक राशी के बारे में आज आप से लोग खुश रहेंगे मित्रों और सही योगियों में आज के दिन आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी आज के दिन सूरेज नमस्कार करना आपके लिए रहेगा सबसे अच्छा पर क्या आप ना करें आज के दिन कम दाम की कोई डील आपको नहीं करनी है शुबरंग रहेगा सफेद और शुबंख होगा आज के दिन दो जानते हैं धनूराशी के बारे में वेपार में देर से ही सही पर आज के दिन लाब आपको अवश्य होगा घरेलू समस्याएं आज के दिन आपको परिशान कर सकती है सफलता का सूत्र यही है कि रुमाल में ओम मंत्र लिखकर अपने पास रखें पर क्या आप ना करें आज के दिन आपको अनावशक किसी की मदद नहीं करनी है शुबरंग है नारंगी और शुबंग है आज के दिन एक जानते हैं मकर राशी के बारे में आर्थिक स्थिती में आज के दिन आपकी होगा सुधार करियर में कुछ गुड नीउस आज के दिन आपको मिल सकती है सफलता का सूत्र यही है कि आज जेब में सफेद रंग का कपड़ा रखना आपके लिए रहेगा सबसे अच्छा पर क्या आप ना करें आज कहीं भी आपको आवेदन नहीं देना है आज के दिन important decisions को आगे की तरफ दालिएगा शुबरंग रहेगा क्रीम और शुबंग होगा आज के दिन नौ जानते हैं कुम्ब राशी के बारे में सोच समझ कर आज के दिन आपको निर्नय लेने चाहिए आज घरेलू समस्याएं आपकी खत्म हो जाएंगी सफलता का सूत्र यही है कि पैन में आज के दिन रोली बांद कर आपको अपने जेब में रखना चाहिए पर क्या आप ना करें आज के दिन आप कम बोलें सोच समझ कर ही अपनी वाक पटुता की माहिरता को दुनिया के सामने दिखाएं शुबरंग आज के दिन होगा मेजिंटा और शुबंग होगा आज के दिन तीन जान लेते हैं मीन राशी के बारे में व्यर्थ की बातें या बहकावे पर आपको ध्यान नहीं देना है पडोसियों से परिशानी आज के दिन आपको हो सकती है सफलता का सूत्र यही है कि आज खाने में हल्दी जरूर शामिल करें लेकिन क्या ना करें आज के दिन काले रंगे जूते पहन कर आपको आफिस नहीं जाना है शुबरंग रहेगा पीला और शुबंग होगा आपके लिए आठ कहते हैं कि राम लीला कर लेने से कोई राम नहीं होता और गीता पाठ कर लेने से कोई शाम नहीं होता सत्य शिखाएं जीवन में सर्वस्व मांगती हैं हाथ पर हाथ धर लेने से कुछ नहीं होता आपकी मेनत आपकी शिद्दत आपको जीवन में बनाती है काम्याव इसी खास नोट के साथ अपनी खास मित्र यानि सपना श्री को दीजे इजाज़त कल फर ठीक इसी जगा इसी समय आप से होगी मुलाकात जिसमें मैं आपको बताऊंगे आपका दैनिक राशिफर नमस्कार